तो दोनों हाथों को ऊपर करके जोर से बोलिए। तो चलिए शुरू करें।
नहीं।
तो आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं samsung Knox की। कोई फैन बॉय भी है नहीं है सैमसंग का, वो भी जानता है कि सैमसंग सिक्योरिटी प्रोवाइड करवाता है samsung Knox नाम से, और 2019 के अंदर बेस्ट सिक्योरिटी अवार्ड जीता है इसने। और जब जब samsung Knox की बात आती है तो सिर्फ हम एक ही चीज़ के बारे में बात करते हैं, वो है Secure Folder. बट पर्सनली मैं बताऊँ, छः साल से मेरे पास सैमसंग के स्मार्टफोन्स हैं, फ्लैगशिप मैं यूज़ करता हूँ, बट मैंने अभी तक Secure Folder का यूज़ नहीं करा। और Secure Folder खैर कुछ ही साल पहले से आया, बट मैंने अभी तक यूज़ नहीं करा। और मुझे क्वेश्चन भी आते रहते हैं, भाई क्या सिर्फ Secure Folder की हमें सिक्योरिटी देखने के लिए मिलती है samsung Knox के साथ और कुछ नहीं मिलता? तो यहाँ पर भाई बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं। इवन आपका फ़ोन ऑफ भी है जब भी samsung Knox आपके डाटा को प्रोटेक्ट करता है। और जब से ना पोको एम टू प्रो आया, जब से भाई हर किसी को एक ऐसा फ़ोन चाहिए जिसके अंदर अच्छी सिक्योरिटी देखने के लिए मिलती हो। तो आज हम बात करेंगे samsung Knox की। और उससे पहले मैं बता दूं, सैमसंग के इंटरप्राइजेस फ़ोन की बात हम नहीं करेंगे, यहाँ पर सैमसंग के नॉर्मल फ़ोन्स की बात करेंगे जो कि हमें डेली लाइफ में यूज़ करने के लिए मिलते हैं सैमसंग की तरफ से। एंड samsung Knox के इंडिया के अंदर फीचर कम है और इंडिया के आउटसाइड में फीचर काफ़ी सारे मिलते हैं। तो यहाँ पर मैं इंडियन फीचर्स की बात करूंगा। और इस वीडियो को बनाने के लिए मुझे काफ़ी टाइम लगा और मेरी तबीयत भी खराब हो गई थी, तो इस वजह से वीडियो लेट आ रही है। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। उससे पहले आप मुझे इन्फ्लुएंसर बना सकते हैं इंस्टाग्राम और Twitter पर फॉलो करके, एंड चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को कर देना प्रेस, और कमेंट में जरूर बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी। तो स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहली चीज आती है samsung Knox जो है ये एक डेडिकेटेड हार्डवेयर यूज करता है। बेसिकली सैमसंग एक चिप यूज करता है, उसके साथ एक सॉफ्टवेयर भी चाहिए उसे रन कराने के लिए, तो सॉफ्टवेयर प्लस हार्डवेयर का कॉम्बिनेशन है Knox Security. और ऐसी टॉप फोर ही स्मार्टफोन कंपनियां हैं जो कि भाई हार्डवेयर बेस्ड सिक्योरिटी प्रोवाइड करवाती हैं, Apple, Google, Samsung and Sirin Labs. Sirin Labs के स्मार्टफोन इतने महंगे हैं, मतलब बीस हज़ार डॉलर के, मैं कार ले आऊंगा भाई निकाल कर। तो यहाँ पर यही चार स्मार्टफोन कंपनियां हैं जो कि dedicated hardware based security provide करवाती हैं। लेकिन इनमें से दो ही ऐसी कंपनियां हैं जो कि आपको सिक्योरिटी ऐप भी प्रोवाइड करवाती हैं, एक है सैमसंग, एक है सिरिन लैब्स। अब यहाँ पर सैमसंग ट्वेंटी नाइनटीन में बेस्ट सिक्योरिटी अवार्ड जीत चुका है और इसे मल्टी लेयर सिक्योरिटी सिस्टम भी बोला जाता है। काफी ज्यादा सिक्योर है, मतलब सैमसंग ये भी क्लेम करता है कि इसे कोई भी हैक नहीं कर सकता। अब क्यों नहीं कर सकता उसकी बात कर लेते हैं। तो जब आपका स्मार्टफोन ऑफ होता है ना, ये जब भी काम कर रहा होता है ताकि आपका डाटा कोई निकाल ना सके, सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर को चेक करता रहता है कि भाई ये सही तो है। तो पहली चीज तो ये हो गई। और दूसरी चीज आती है जब आप अपने फोन को ऑन करते हैं सैमसंग के और उसके अंदर नॉक्स है, एम सीरीज के अंदर नॉक्स देखने के लिए नहीं मिलता। जब आप अपना सैमसंग का फोन ऑन करते हैं जिसके अंदर नॉक्स है, तो ये तीन लेवल से होकर गुजरता है, जिसमें से कि एक आता है secure boot, trust boot and Knox verified boot. अब यहाँ पर ये चीजें क्या चेक करते हैं, तीन लेवल ये चेक करते हैं कि आपके ओएस के साथ किसी ने छेड़खानी तो नहीं करी, सॉफ्टवेयर सेम है, हार्डवेयर सेम है, आपका बूट लोडर अनलॉक तो नहीं है, और ओएस फर्मवेयर जो है वो सेम होनी चाहिए, ऐसे नहीं है कि थोड़ा बहुत चेंज हो गया उसके अंदर। और आपने अगर अपडेट करा हुआ है अपना फोन और उसके बाद आपने डाउनग्रेड करा है और आप ऑन कर रहे हैं तो भी ये नहीं खुलेगा। और अगर सारी चीज़ें सही रहीं तो क्या होगा कि आपका फ़ोन ऑन हो जाएगा, और नहीं हुई तो क्या होगा, आपके फ़ोन के अंदर हार्डवेयर होगा सैमसंग के फ़ोन के अंदर, और उस हार्डवेयर का नाम है ट्रस्ट जोन। ट्रस्ट जोन के अंदर होता है फ्यूज़, जैसे कि आपने फ्यूज़ के बारे में तो सुना ही होगा, ये क्या हो जाता है, डिफ्यूज़ हो जाता है और उसके बाद ये कभी भी सही नहीं हो सकता। और उससे क्या होगा कि आपके फ़ोन की वारंटी चली जाएगी, आप जितने भी नॉक्स रिलेटेड फीचर्स हैं उनको यूज़ नहीं कर पाएंगे। Samsung Pay, Samsung Pass, Samsung Health और Secure Folder, और जितना भी डाटा है नॉक्स से रिलेटेड वो सब उड़ जाएगा, चाहे आपकी फोटोज आपने रखी हो संभाल कर, सब कुछ परमानेंटली डिलीट हो जाएगा।
और आप उसको फिर से नहीं कर सकते रिस्टोर। तो ये फ़ायदा है भाई हार्डवेयर का। अब यहाँ पर और चीज़ें आती हैं, लाइक यहाँ पर हम बोलते हैं सैमसंग को कि ये मल्टी लेयर सिक्योरिटी प्रोवाइड करवाता है, तो ये क्या चीज़ है उसकी बात कर लेते हैं। तो उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, किसी भी हार्डवेयर को चलाने के लिए सॉफ्टवेयर चाहिए और किसी भी सॉफ्टवेयर को चलाने के लिए हार्डवेयर रिक्वायरमेंट होती है। तो यहाँ पर मेरा कहने का मतलब क्या है, लाइक एक एप्लीकेशन को चलने के लिए किसी न किसी हार्डवेयर की रिक्वायरमेंट होती है और उस हार्डवेयर का एसेस कौन प्रोवाइड करवाता है, कर्नल। अब यहाँ पर मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल ले लेता हूँ। आप मुझे यूट्यूब पर देख रहे हो तो ये एक एप्लीकेशन है, इसको चलने के लिए किसकी जरूरत है, एक स्क्रीन की जरूरत है, स्पीकर्स की जरूरत है, three point five M M jack की, तो आपको इन चीजों की जरूरत है। और इस हार्डवेयर की रिक्वायरमेंट एप्लीकेशन को कौन प्रोवाइड करवाता है, कर्नल। कर्नल एक ओएस का पार्ट है, ये प्रोवाइड करवाता है सारे एसेस को। और कोई भी हैकर, अगर आपने कोई मैलिशियस ऐप डाउनलोड कर लिया तो कोई भी हैकर अटैक करता है सबसे पहले कर्नल पर। कर्नल को अपने वश में लेकर वो आपके फोन के किसी भी पार्ट के साथ छेड़खानी कर सकता है, आपका डाटा ले सकता है, आपको कोई भी हार्डवेयर को एसेस कर सकता है ईजिली। तो यहाँ पर सैमसंग ना इसको भी प्रोटेक्ट करता है दो तरीके से, एक होता है आरकेपी, एक होता है पीकेएम। तो यहाँ पर आरकेपी होता है रियल टाइम कर्नल प्रोटेक्शन। ये क्या कर रहा होता है बेसिकली, लाइक आपने कोई मलेशियस ऐप डाउनलोड कर ली तो यहाँ पर पहले क्या था, सिर्फ कर्नल बीच में काम कर रहा था, लेकिन अब कोई सॉफ्टवेयर एसेस मांगेगा ना किसी हार्डवेयर का तो वो पहले कर्नल के पास जाएगा और कर्नल से नॉक्स के पास जाएगा। और नॉक्स को नहीं लगता ना कि ये कोई ट्रस्टेड एप्लीकेशन है तो ये उसको वहीं पर रोक देता है, बंद कर देता है। तो यहाँ पर ये फायदा है samsung Knox का। और दूसरा आता है यहाँ पर पीकेएम, पीरियोडिक कर्नल मेजरमेंट। ये काफी कमाल की चीज है। आपके सैमसंग स्मार्टफोन के अंदर जिसके अंदर नॉक्स मिलता है उसके अंदर एक आर्किटेक्चर होता है टीमा, टी I am ए। इसके अंदर काफी सारे फीचर्स होते हैं वैसे तो, लेकिन यहाँ पर एक फीचर आ जाता है पीकेएम, पीरियोडिक कर्नल मेजरमेंट। तो यहाँ पर ये क्या करता है, बार बार चेक करता है कर्नल कोड को, जो कि फर्मवेयर के टाइम पर सैमसंग एक कोड प्रोवाइड करवाता है उसको। अगर वो कोड सेम हुआ तो भाई ये उसको एसेस दे देता है, अगर सेम नहीं हुआ तो क्या होगा, आपको वॉयलेशन का एक मैसेज आ जाएगा। तो यहाँ पर ये प्रोवाइड करवाती है सिक्योरिटी नॉक्स। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं, जैसे कि एक एप्लीकेशन है जिसको सारी परमिशन चाहिए बट उसको हार्डवेयर रिक्वायरमेंट कम की है। जैसे कि पोको के अंदर था ना, उसने सारे हार्डवेयर का एसेस ले लिया था लेकिन उसको रिक्वायरमेंट कम की थी। तो यहाँ पर samsung Knox क्या करता है, कोई एप्लीकेशन है जिसने सारे हार्डवेयर का एसेस लेने की कोशिश करी या ले लिया, मान लो ले लिया, बट सैमसंग उसको वही चीज़ एसेस करवाएगा जिसकी उसको सही में रिक्वायरमेंट है। तो ये काम करता है भाई सैमसंग का नॉक्स। और यहाँ पर जैसे कि हमें पता ही है कि सैमसंग का Secure Folder मिलता है, तो Secure Folder बेसिकली क्या करता है, Secure Folder में मैं जो जो एप्लीकेशन डालूंगा और मैं कहूँगा अगर आप ज़्यादा ट्रांजेक्शन वगैरह करते हैं तो आप Secure Folder में रखना, क्योंकि यहाँ पर अगर आप एप्लीकेशन को Secure Folder में रख देते हैं तो बाहर वाली एप्लीकेशन से उसका लिंक बिल्कुल खत्म हो जाता है और आपके डाटा लीक के चांसेस और भी कम हो जाते हैं। वैसे तो वो प्रोटेक्ट कर ही रहा है, लेकिन Secure Folder से थोड़ा और प्रोटेक्शन आपको एक्स्ट्रा मिल जाती है। और बाकी काफ़ी सारी चीज़ें हैं इसके बारे में, जितना आपको मेनली जाना चाहिए था मैंने वो बताने की कोशिश करी। अगर आपको अच्छी लगे वीडियो तो लाइक जरूर कर देना। बाकी आप मुझे इन्फ्लुएंसर बना सकते हैं इंस्टाग्राम और Twitter पर फॉलो करके। और ये इंटरप्राइजेस फोन की बात हमने नहीं करी, इंटरप्राइजेस फोन के अंदर आपको वर्क स्पेस जैसी चीज़ें भी देखने के लिए मिल जाती हैं, तो हमने यहाँ पर बात करी सिर्फ और सिर्फ सैमसंग के नॉर्मल फोन्स की। तो I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगेगी। आप वीडियो को लाइक कर रहे हैं तो मैं समझ जाऊंगा आप अप्रिशिएट कर रहे हैं मेरे वर्क को, और कमेंट में जरूर बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी, समझ आई या नहीं आई, और आप इसमें से कितने फीचर्स के बारे में जानते थे, फ्यूज के बारे में जानते थे या नहीं जानते थे, ये सारी चीज़ों को बताना। सो दैट्स इट गाइस, मिलते हैं जल्दी कूल और एक्साइटिंग वीडियो में। तो जब तक के लिए जॉन आएगा, so to watch you heart, stay with that champion box guys, bye.